Hello friends, आज की इस वीडियो में हम exercise 13.3 का question no.7 लेंगे तो यह question इस प्रकार रहा है कि an insurance company insured 2000 scooter driver, 4000 car drivers and 6000 truck drivers the probability of an accident are 0.01, 0.03 and 0.15 respectively one of the insured person meets with an accident, what is the probability that it is a scooter driver तो question इस प्रकार है कि किसी company ने 2000 scooter driver और 4000 car drivers और 6000 truck drivers का insurance किया, तो अब वो कह रहे हैं कि scooter driver, car driver और truck driver जो उनकी number जाने के संख्या 2000, 4000 और 6000 है तो उनके accident होने की probabilities जो हैं, वो 0.01, 0.03 और 0.15 है यहाँ पर यह मैं इसको branch diagram से आपको बताऊंगा हालगी यह question में करने के लिए नहीं होता, लेकिन इसको देखने के बाद आपको bias theorem जो है, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी और कभी भी कोई भी question bias theorem पर based होगा, आप उसे बड़े आराम से कर सकते हैं तो यहाँ देखिए स्कूटर ड्राइवर क्योंकि 2000 हैं टोटल ड्राइवर जो हैं 12,000 हैं तो 2000 बटे में 12,000 यान के 1 over 6 और car driver 4000 हैं तो 4000 बटे 12,000 तो इस तरह से 1 over 3 और truck driver जो हैं वो जो हैं आपके 6000 हैं तो इसकी probability 6000 बटे 12,000 यान के 1 by 2 होगी अब जो है यह आपको देखना है कि वो उनमें accident होता है या वो safe रहते हैं तो accident होने की probability scooter drivers के अंदर 0.01 है तो यानि के scooter driver में 0.01 जो है वो उनमें accident होगा जैसा possible है इसका मतलब 0.99 जो हैं जादातर safe रहते हैं probability के हिसाब से और car driver जो है उनमें 0.03 जो है probability है कि उनका accident होता है और safe जो है इसका मतलब 0.97 रहते हैं और truck drivers में 0.15 है तो और जो है जो safe जो truck driver है वो 0.85 है यहां पर safe वाले की हमारे को किसी भी question में निकालने के जुरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि प्रॉइबिल्टी में पूछ रहा है कि accident तो सिरफ accident ही लिखना काफी है तो वैसे सिरफ समझाने के लिए मैं इनको आपके लिख रहा हूँ तो अब हमारे को क्या करना है जो भाएस थैरम जैसे करने है क्योंकि हमारे को accident से करने है और हमें यह देखना है कि ऑवा accident जिसका हुआ वहром एक की events हैं जो की scooter driver, car driver और truck driver के accident होने के को बता रहे हैं तो यहाँ पर एजो है event यह है कि किसी व्यक्ति का accident हुआ अब वो जो है उस accident को हम जो है एकि घटना को एसे दिखा रहे है जो event है जो की बता रहा है कि किसी का accident हुआ तो अब जो है देखिए accident किसी का भी हो सकता scooter driver का भी car driver का भी और truck driver का भी यानि के तीनों के लिए यह है कि accident होता है तो अब इनकी संख्या कितनी है तो Skooter driver 2000 है truck driver 4000 है और 6000 जब है वो आपके truck driver है car driver 4000 है scooter 2000 है तो total कितना हुए इनका 12,000 तो जो है एब E1 जो है probability of E1 क्या है कि driver जो है वो scooter का हो तो scooter driver क्योंकि 2000 है तो 2000 यानिके 2000 को 12,000 यानिके 12,000 से डिवैड करते हैं तो simplify करें पर ये 1 over 6 आता है यानि के scooter driver के accident होने की probability 1 over 6 है और car driver जो है क्योंकि 4,000 है और total जो है insured person जो है वो 12,000 है तो इनमें accident होने की probability जो है मतलब इनकी इस घटना के scooter driver होने की probability कि 1 over 3 यानि के जितने भी है उनमें 1 over 3 जो है वो car driver है तो truck driver जो है वो है 6000 और total है 12,000 यानि के उनमें से 1 by 2 जो है वो क्या है truck driver है यानि के जो insured person है उसकी probability 1 by 2 है कि वो truck driver होगा तो अब जो है यहाँ पे हमने किसी में भी accident की बात नहीं किया यह सिरफ है कि insured person में 1 by 6 scooter driver है 1 by 3 जो है वो car driver है और 1 by 2 जो है वो truck driver है अब P A over E1 है कि जो जिसका accident हुआ वो क्या हो scooter driver हो तो जैसा कि बता है scooter driver में accident होना के संभावना की probability है 0.01 और car driver के में accident होने की probability को A over E2 लिखेंगे तो जो की question में दियो है 0.03 तो car driver में जो है accident होने की probability है 0.03 और जो है truck driver है उसकी accident होने की probability है A over E3 तो इसमें जो है जो question में दे रखे 0.15 तो अब हम इन probabilities को जो है decimal से हटाके fraction में लेते हैं तो decimal समें हटाएंगे तो यह जो है आपका 0.01 जो है यह 1 over में 100 हो जाएगा और 0.03 जो है 3 over 100 हो जाएगा और 0.15 जो है 15 over 100 होता है तो यह जो है अब आपने लिखा तो अब यह branch diagram क्यों बनाया गया तो branch diagram में सिरफ आपको यह समझाना है कि जिसकी आपको probability निकाल ली है उसको उसके sticks के multiplication को उपर रखना है और बाकी सारे sticks के multiplication को नीचे add करके लिख दे सिंपल और easy method है सबसे ज़्यादा यह आप इस तरह से कर सकते हैं अब हमारे को देखियो probability किसकी निकालने accident हुआ और किसका हुआ scooter वाले का हुआ तो accident पहले हो चुका है इसको ए को बाद में रखेंगे और घटना किसकी वज़ात हो रही है scooter वाले के साथ तो इसको e1 को पहले लिखेंगे तो इसके जब ऐसा होता है कि हम back में जाते हैं तो हमेशा बाइस्थरम यूज़ करते हैं तो हमने जो accident में जो scooter driver के तो इनका product को उपर लिखा और नीचे car driver होने और car driver के accident होने की probability के product को उसमें add कर दिया और truck driver होने और truck driver होने के accident होने की probability के product को भी add कर दिया यानि के तीनों तरह के driver के accident होने की probabilities को और उनके होने की probability को आपस में multiply करके add कर देंगे तो इस तरह से हम इसको लिख देंगे और अब देखिए P1 हमारे पास क्या है P1 था हमारा 1 over 6 तो 1 over 6 है और जो है accident होने की probability है 1 over 100 तो इसको जो है यहाँ पे इनका product यहाँ पे लिख दिया और नीचे जो है इसी को हम दुबारा से repeat कर देंगे तो 1 over 6 into में 1 over 100 जो की P probability of E1 and probability of A over E1 है अब probability of E2 यहाँ पे second जो है नीचे बीच वाली middle वाली stick के multiplication को यहाँ लिख देंगे 1 over 3 into में 3 over 100 और तीसरी वाली में सबसे नीचे वाली stick के probabilities के product को लिखेंगे यानि के 1 over 2 into में 15 over 100 तो उमीद है आपको यह सब समझ में आ गया होगा अब आपको बायस theorem का नहां तो formula यह रटने की जरूरत है और नहीं किसको कहां रखना है यह याद करने की सिरव आप stick method को याद कीजिए और जो है आपने exam में 6 marks जो हैं पक्के कर लिजिए तो यह 100 हो गया और दूसरे वाल में 3 से 3 cancel हो गया तो 1 over 100 आ गया और 1 into 2 1 over 2 into में 15 over 100 से 15 over में 200 आ गया अब इसमें 600 100 और 200 का LCM जो है वो आता है आपका 600 तो 600 को LCM लेंगे नीचे denominator में और जो है उपर numerator में इसके आ जाएगा है denominator के numerator में 1 plus 6 plus जो है आपका 45 जो किसका sum कितना हो जाता है 52 तो यह आ गया 1 over 600 और 52 over 600 तो यह आपके 52 इदर आ गया तो अब देखिए इसको simplify किया तो हमारे पास आता है 1 over 600 और 600 इंटू में करके upon में 52 तो 600 से 600 कैंसिल हुआ और हमारे पास आया 1 over में 52 तो यह हमारा answer वा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा अगर आप पसंद आए तो मेरे चैनल दामैस गुरुदेव को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना मत भूलिया धन्यवाद